हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है Realme 7 Mobile, यह कुछ इस तरह का Mobile है, इस वीडियो में मैं इसका रिवीव करने वाला हूं, आप तो इसके बारे में सारी स्पेक्स और डिटेल मैं बताने वाला हूं, इसकी कैमरा क्वालिटी के बारे में, स्क्रीन क्वालिटी, बिल्ड Mobile की in hand feel काफी अच्छी है, काफी premium सा यह लगता है, यूज करने में, और दोस्तों, Mobile की build quality मुझे काफी अच्छी लग रही है, लुकवाइज में Mobile काफी अच्छा है, इसमें ऊपर की साइड हमें कुछ नहीं मिलता है, राइट साइड देखें तो इसमें हमें fingerprint button मिलता है, इ और टाइप सिपोर्ट है नीचे की तरफ, राइट साइड में हमें volume up down button मिलते है, और sim tray भी right side में मिलती है, और back side देखें तो back side इसकी काफी अच्छी है, यह white color में है दोस्तों, यहां पे real में की branding है, दोस्तों back side में हमें 64 megapixel का main camera मिलता है, 8 megapixel का ultra wide camera होगा, और 2 megapixel का depth camera, 2 2 megapixel का macro camera होगा, साथ में LED flash मिलती है, back side इसकी काफी अच्छी है, और front में बात करें दोस्तों, इसमें हमें 6.5 inch की full HD plus IPS LCD display मिलने वाली है, जिसमें हमें 16 megapixel का punch hole camera मिलने वाला है, camera काफी अच्छा है, 4K video recording भी कर सकता है, एक नजर configuration पे डाल देते हैं, डिस्प्लेस में 6.5 inch क IPS LCD full HD plus display में लेगी, 90 hertz refresh rate के साथ में आएगी, Corina Gorling Glass 3 की protection के साथ आएगी, इसमें हमें Android 10 का support मिलेगा, Realme के UI के साथ में आएगा, प्रोसेसर की बात करें तो MediaTek Helio G95 प्रोसेसर हमें मिलेगा, ये 2 variants में आएगा, 6GB RAM, 64GB internal storage और 8GB RAM, 128GB internal storage के साथ में, और camera की बात करें तो quad camera setup इसका primary हमारा होने वाला है, 64MP का main camera होगा, 8MP का ultra wide camera, 2MP का macro camera, 2MP का depth camera हमें मिलेगा, LED flash साथ में मिलेगी, front में इसमें हमें 16MP का punch hold display camera मिलने वाला है, कफी अच्छा camera हो इसका दोस्तो है, और इसमें हमें Type-C, USB Type-C का support मिलने वाला है, fingerprint sensor, इसमें side mounted fingerprint sensor हमें मिलने वाला है, बैटरी की बात करें तो 5000 की non-removable battery हमें मिलने वाली है, साथ 30W का fast charger हमें मिलने वाला है, screen quality की मुझे काफी अच्छी लगी दोस्तों, आपको मैंने दिखा दी यह sample भी IPS LCD display है और 90Hz का refresh rate भी है तो काफी अच्छी screen quality है, performance की काफी अच्छी है, इस तरह का interface दोस्ते इसमें आपको की मिलने वाला है, install apps भी आपको मिलेंगी, आपको speaker दिखाऊंगों तो दोस्ते, इस speaker काफी powerful है, video आपको चला के दिखा दिखा दिखे है, कैसी voice quality है, और इसकी quality के बारे में मिलने आपको बखने वाला हूँ, बोट कंपरेंगे काफी ज़्यादा, like belts और earphones अपने निकाल लगें, headphones की काफी अच्छी एंड्रोइड 10 का इसमें हमें support मिलता है, एक अच्छी बात यह भी है, realme भी अपना काफी अच्छे updates देने लगया, साथ की साथ update देता है, तो उससे कोईश्य नहीं रहता है, दोस्तो 64MP का में कैमरा है, डे लाइटिंग में इसका कैमरा काफी अच्छा है, और indoor में इतना अच्छा नहीं है, आपको samples में दिखा देता हूँ, front camera के भी samples में आपको दिखा देता हूँ, दोस्तो प्रोसेसर की बात करें तो इसमें हमें Mediatek Helio G95 प्रोसेसर मेंने वाला प्रोसेसर, दोस्तों बैटरी की बात करें तो इसमें 5000 की मैसी बैटरी मिलने वाली है, और सार में मिलता है 30W का फास चार्जर, और Realme के कोड़िंगे 26 मिनिट में करीफ 50% के असपास चार्ज हो जादा, बैटरी की परफोर्मेंस इसकी काफी अच्छी है, प्राइस की बात करें तो अभी इसका प्राइस में हमें काफी डिस्काउंट भी मिलने वाला है क्योंकि फेस्टिव सीजन आ गया है, और आर्ट पे काफी अच्छी ओफर्स आ रहे हैं तो वहां से हम इसको प्रचेज करेंगे, तो 1000 का डिस्काउंट ता हमें वैसे ही मिल जाता है, SBI वगरा के कार्ड से और वैसे 15,000 का यह मुबाइल है जो इसका बेस्वेरियंट है, दोस्तों आज की वीडियों बस इतना ही रखते हूं, आपके लिए ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियों लेके आता रहूंगा, मुबाइल्स के रिव्यू, प्रोड़क्ट्स के रिव्यू, अपके लिए लाता रहूंगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शर्ण चर्ण नोचर के पस्ब्सक्राब जरुरु आले ना